C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। ग्यारहवां पाठ, Pahade और Bantware, पृष्ठ 120 श्यामा का बगीचा। श्यामा ने अपने बगीचे में सूरजमुखी, गुलाब और गेंदे के पौधे उगाए हैं। उसका बगीचा ऐसा दिखता है। यहाँ पर एक बगीचा है जिसमें तीन तरह के फूल हैं, सूरजमुखी, गुलाब और गेंदे के। पहली पंक्ति में एक लाइन से 18 फूल सूरजमुखी के हैं। उसके बाद की छह पंक्तियों में प्रत्येक पंक्ति के तीन तीन फूल गुलाब के हैं और सबसे अंतिम दो पंक्तियों में नौ नौ फूल गेंदे के हैं। इस बगीचे में पौधों की तीन क्यारियाँ हैं। यहाँ पर श्यामा का चित्र बना है। श्यामा कह रही है, देखो कैसे मैंने हर एक क्यारी में 18 पौधे लगाए हैं। हर एक क्यारी में पौधों की जमावट अलग है। देखो गुलाब के पौधे कैसे उगाए गए हैं। 18 बराबर छह गुणा तीन, इस तरह छह Kataar हुई और उस Kataar में तीन पौधे। सूरजमुखी और गेंदे के फूल किस किस तरीके से लगाए गए हैं? 18 बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान, इस तरह रिक्त स्थान Kataar हुई और उस Kataar में रिक्त स्थान पौधे। 18 बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान, इस तरह रिक्त स्थान कतारें हुई और हर Kataar में रिक्त स्थान पौधे। तुम भी अपना बगीचा बना सकते हो। एक बगीचे का चित्र बनाओ जिसमें 48 पौधों के लिए क्यारियाँ बनी हों। हर Kataar में बराबर पौधे हों। शिक्षकों के लिए निर्देश। वस्तुओं को आयताकार संरचना में सजाने के साथ गुणा की अवधारणा का सीधा संबंध है। कक्षा में कुर्सियों की व्यवस्था, प्रार्थना सभा में बच्चों की व्यवस्था आदि संदर्भों पर आधारित सवालों पर भी बच्चों के साथ चर्चा की जा सकती है। पृष्ठ 121। अलमारी में जग। भीमा बढ़ई ने 30 जगों के लिए एक अलमारी बनाई। ये दो खानों वाली एक लंबी अलमारी है। हर खाने में बराबर बराबर जग हैं। यहाँ पर एक अलमारी दिखाई गई है। इस अलमारी के दो खाने हैं। प्रत्येक खाने में पंद्रह जग हैं। क्या तुम इन तीस जगों को रखने के लिए किसी अलग तरीके से अलमारी बनाने के बारे में सोच सकते हो? एक अलमारी बनाओ, उसमें जग भी बनाओ। बताओ कि तुमने हर खाने में कितने जग रखे हैं? इसमें कितने खाने हैं? क्या तुम्हारे दोस्तों ने इसे अलग-अलग तरीकों से बनाया है? आसान तरीके। यहाँ पर दो बच्चों के चित्र हैं, एक बंटी का और दूसरा गुड्डू का। बंटी कहता है, मुझे सात का पहाड़ा नहीं आता।
गुड्डू कहती है, मुझे Pahade तो पांच तक ही आते हैं, पर एक आसान तरीका आता है। मैं दो और पांच के Pahade से सात का पहाड़ा बना सकती हूं। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चे बिना रटे नए नए Pahade बनाने का तरीका बहुत पसंद करेंगे। पृष्ठ 122। दो का पहाड़ा। यहां पर दो का पहाड़ा बनाकर दिखाया गया है। आइए अब इस Pahade को पढ़ते हैं। दो Guna एक बराबर दो, दो Guna दो बराबर चार, दो Guna तीन बराबर छह, दो Guna चार बराबर आठ, दो Guna पांच बराबर दस, दो Guna छह बराबर बारह, दो Guna सात बराबर चौदह, दो Guna आठ बराबर सोलह, दो Guna नौ बराबर अठारह और दो Guna दस बराबर बीस। पांच का पहाड़ा। यहां पर पांच का पहाड़ा बनाया गया है। आइए अब हम इसे पढ़ें। पांच Guna एक बराबर पांच, पांच Guna दो बराबर दस, पांच Guna तीन बराबर पंद्रह, पांच Guna चार बराबर बीस, पांच Guna पांच बराबर पच्चीस, पांच Guna छह बराबर तीस, पांच Guna सात बराबर पैंतीस, पांच Guna आठ बराबर चालीस, पांच Guna नौ बराबर पैंतालीस और पांच Guna दस बराबर पचास। और यहां पर सात का पहाड़ा भी दिया गया है। सात का पहाड़ा। आइए अब हम दो और पांच के पहाड़ों की मदद से सात का पहाड़ा बनाएं। दो जमा पांच बराबर सात, चार जमा दस बराबर चौदह, छह जमा पंद्रह बराबर इक्कीस, आठ जमा बीस बराबर अट्ठाईस, दस जमा पच्चीस बराबर पैंतीस, बारह जमा तीस बराबर बयालीस, चौदह जमा पैंतीस बराबर उनचास, सोलह जमा चालीस बराबर छप्पन, अट्ठारह जमा पैंतालीस बराबर तिरसठ और बीस जमा पचास बराबर सत्तर। यहां पर दो बच्चों के चित्र दिए गए हैं। लड़की कहती है, देखो कैसे मैंने पीले खानों की संख्याओं को जोड़कर सात का पहाड़ा बनाया। और लड़का कहता है, अरे वाह, ये तो बहुत आसान है, मैं तीन और चार के पहाड़ों से भी सात का पहाड़ा बना सकता हूं। चार और तीन के Pahade से सात का पहाड़ा बनाने में बंटी की मदद करो। चार का पहाड़ा, चार Guna एक बराबर चार, चार Guna दो बराबर आठ, चार Guna तीन बराबर रिक्त स्थान, चार Guna चार बराबर रिक्त स्थान, चार Guna पांच बराबर रिक्त स्थान, चार Guna छह बराबर रिक्त स्थान, चार Guna सात बराबर रिक्त स्थान, चार Guna आठ बराबर रिक्त स्थान, चार Guna नौ बराबर रिक्त स्थान और चार Guna दस बराबर रिक्त स्थान। तीन का पहाड़ा, तीन Guna एक बराबर तीन, तीन Guna दो बराबर छह, तीन Guna तीन बराबर रिक्त स्थान, तीन Guna चार बराबर रिक्त स्थान, तीन Guna पांच बराबर रिक्त स्थान, तीन Guna छह बराबर रिक्त स्थान, तीन Guna सात बराबर रिक्त स्थान, तीन Guna आठ बराबर रिक्त स्थान, तीन Guna नौ बराबर रिक्त स्थान और तीन Guna दस बराबर रिक्त स्थान। दी गई संख्याएं पीले रंग में रंगी गई हैं। सात का पहाड़ा, चार जमा तीन बराबर सात, आठ जमा छह बराबर रिक्त स्थान। अब आप खाली संख्याओं को स्वयं भरें और Pahade को पूरा करें। बारह का पहाड़ा बनाने के लिए तुम कौन से दो पहाड़ों का प्रयोग करोगे? पृष्ठ 123। कितनी बिल्लियां? गायत्री की कुछ बिल्लियां एक डिब्बे के अंदर खेल रही थीं। जब उसने उन्हें गिनने के लिए डिब्बे में झांका तो उसे सिर्फ उनके पैर नजर आए। उसने गिना तो 28 पैर थे। डिब्बे में कितनी बिल्लियां थीं? यहां पर एक डिब्बे का चित्र है जिसके नीचे बिल्लियों के पैर दिखाई दे रहे हैं और उसके बाद यहां पर गायत्री का चित्र भी बना है। गायत्री सोच रही है, आठ पैर मतलब दो बिल्लियां, बारह पैर मतलब रिक्त स्थान बिल्लियां। आइए अब हम दिए गए कॉलम को पूरा करें। कितने पैर? चार। कितनी बिल्लियां? एक। कितने पैर? आठ। कितनी बिल्लियां? दो। कितने पैर? बारह। कितनी बिल्लियां? रिक्त स्थान। अब आप आगे के खाली स्थानों को स्वयं भरें। इस तरह 28 पैर मतलब रिक्त स्थान बिल्लियां। बिल्लू ने अपने चूजों को एक डिब्बे में रखा है। उसने 28 पैर गिने हैं। डिब्बे में कितने चूजे हैं? लीला 21 दिनों से स्कूल नहीं गई है। वो कितने हफ्तों से स्कूल नहीं गई है?
शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को तालिका भरने के लिए प्रोत्साहित करें, साथ ही उनके सामान्यीकरण यानी जनरलाइजेशन की वृत्ति को बढ़ावा दें। उदाहरण के तौर पर वो समझ सकें कि 48 पैर मतलब 12 बिल्लियाँ और 12 बिल्लियाँ मतलब 48 पैर। वस्तुतः ये बीजगणितीय चिंतन का आधार है। पृष्ठ 124। जानवरों की छलांग। क्या तुम्हें कक्षा तीन के छलांग लगाने वाले जानवर याद हैं? एक मेंढक शून्य से शुरू करके एक छलांग में तीन कदम कूदता है। अगर वो 27 पर है तो अब तक वो कितने कदम कूदा? उसने लगाई 27 भाग तीन बराबर रिक्त स्थान कूदें। यहाँ पर एक सांप का चित्र है, जिस पर शून्य से सड़सठ तक की संख्याएँ लिखी हुई हैं और शून्य पर एक मेंढक को बैठे दिखाया गया है, जो कूद रहा है। आइए अब हम रिक्त स्थानों को भरें। वो रिक्त स्थान कूदें लगा चुका है अगर वो 36 पर है। अगर वो 42 पर है तो उसने रिक्त स्थान कूदें लगाई हैं। एक खरगोश शून्य से शुरू करके एक बार में पाँच कूद लगाता है। कितनी कूदों में वो 25 पर पहुँचता है? वो आठ कूदों के बाद रिक्त स्थान पर पहुँचा। उसे 55 पर जाने के लिए रिक्त स्थान कूदें चाहिए। अभ्यास एक, अट्ठाईस भाग दो बराबर रिक्त स्थान। दो, छप्पन भाग सात बराबर रिक्त स्थान। तीन, अड़तालीस भाग चार बराबर रिक्त स्थान। चार, छियासठ भाग छह बराबर रिक्त स्थान। पाँच, छियानवे भाग आठ बराबर रिक्त स्थान। और छह, एक सौ दस भाग दस बराबर रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। छात्र गुणा और भाग के लिए इसी तरह का अभ्यास कक्षा तीन में भी कर चुके हैं। देखें पृष्ठ Sankhya 173 से 176 गणित का जादू, कक्षा तीन NCERT पृष्ठ 125 सीपियाँ। ध्रुव समुद्र के किनारे रहता है। उसने अपने तीन दोस्तों के लिए मालाएँ बनाने की सोची। वो पूरे दिन सीपियों को खोजता रहा। उसने शाम तक 112 सीपियाँ इकट्ठी कर ली। अब उसके पास बहुत सारी रंग बिरंगी सीपियाँ हैं। यहाँ पर ध्रुव का चित्र है, जिसे समुद्र के किनारे बैठा हुआ दिखाया गया है और उसके सामने सीपियों का ढेर है। ध्रुव सोच रहा है।
मैं 28 सीपियों की एक माला बनाऊँगा। क्या इतनी सीपियों से मेरे सभी दोस्तों के लिए मालाएँ बन जाएँगी? उसने 28 सीपियाँ निकालकर एक माला बना ली। 112 घटा 28 बराबर चौरासी। अब उसके पास चौरासी सीपियाँ बचीं। उसने फिर 28 सीपियाँ लेकर दूसरी माला तैयार की। अब उसके पास कितनी सीपियाँ बचीं? रिक्त स्थान। फिर उसने तीसरी माला के लिए सीपियाँ निकाल लीं। अब उसके पास रिक्त स्थान सीपियाँ बचीं। 112 सीपियों से ध्रुव कुल मिलाकर कितनी मालाएँ बना सकता है? रिक्त स्थान। इतनी सीपियों में क्या सभी दोस्तों के लिए मालाएँ बन जाएँगी? रिक्त स्थान। इन्हें करके देखें। क। कन्नू ने सत्रह सीपियों से एक माला बनाई। सौ सीपियों से ऐसी कितनी मालाएँ बनाई जा सकती हैं? शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को प्रोत्साहित कीजिए कि वो ऐसे प्रश्न हल करें जो संख्याओं से भाग पर आधारित हों। ऐसी संख्याएँ जिनके लिए उन्हें Pahade नहीं आते। वो बार-बार घटाने की प्रक्रिया का इस्तेमाल करके उन्हें हल करें। बच्चों को रोजमर्रा के जीवन से संबंधित प्रश्न हल करने को दें। पृष्ठ 126 ख। एक बड़े गत्ते के डिब्बे में साबुन की पिचासी टिक्कियाँ आ सकती हैं। शैली 338 टिक्कियाँ पैक करना चाहती है। उसे सभी टिक्कियों को पैक करने के लिए कितने डिब्बों की जरूरत पड़ेगी? ग। मनप्रीत को घर बनाने के लिए 1500 सीमेंट की बोरियों की जरूरत है। एक ट्रक एक बारी में 250 बोरियाँ ले जाता है। बोरियाँ ढोने के लिए एक ट्रक को कितने चक्कर लगाने होंगे? एक ड्राइवर एक चक्कर लगाने के लिए 500 रुपए लेता है। मनप्रीत को ड्राइवर को कुल कितने रुपए देने होंगे? गंगू की मिठाइयाँ। गंगू ईद के लिए मिठाइयाँ बना रहा है। उसने एक थाली 80 लड्डुओं से तैयार की है। यहाँ पर गंगू हलवाई का चित्र है जो लड्डू बनाता दिख रहा है और उसके सामने थाली में 80 लड्डू रखे हैं। यहाँ पर रबिया का चित्र है। रबिया कहती है, एक डिब्बे में चार लड्डू पैक कर दो, मुझे ऐसे तेईस डिब्बे चाहिए। यहाँ पर छह डिब्बों के चित्र हैं और उनमें से तीन डिब्बों में चार चार लड्डू हैं। क्या तेईस छोटे डिब्बे पैक करने के लिए थाली के लड्डू पूरे होंगे? रिक्त स्थान। और कितने लड्डुओं की जरूरत पड़ेगी? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। इस अभ्यास को करने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वो अपने तरीके इस्तेमाल करें, जैसे चित्रों का समूह बनाना, गुणा का या बारंबार घटाने की प्रक्रिया का भाग के लिए उपयोग करना। पृष्ठ 127।
गंगू के पास एक बड़ा डिब्बा भी है, जिसमें वो बारह लड्डू पैक करता है। साठ लड्डू पैक करने के लिए उसे ऐसे कितने डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी? अभ्यास का समय। एक, नीलू अपनी कक्षा में कहानियों की पंद्रह किताबें लेकर आई। एक किताब कितने छात्र मिलकर पढ़ेंगे? दो, आठ लोगों के परिवार में एक महीने में साठ किलो गेहूँ की ज़रूरत होती है। एक सप्ताह में इस परिवार में कितने किलो गेहूँ की ज़रूरत होगी? तीन, रजिया को पाँच सौ रुपए के खुले चाहिए। उसे कितने Not मिलेंगे अगर वो बदले में चाहे? क, सभी सौ रुपए के Not, रिक्त स्थान। ख, सभी पचास रुपए के Not, रिक्त स्थान। ग, सभी बीस रुपए के Not, रिक्त स्थान। और घ, सभी पाँच रुपए के Not, रिक्त स्थान। यहाँ पर पाँच, बीस, पचास, सौ और पाँच सौ रुपए के एक एक Not दिखाए गए हैं। तुम्हें बहत्तर टमाटर बराबर बराबर तीन टोकरियों में रखने हैं। हर टोकरी में कितने टमाटर होंगे? एक ठेले में 350 ईंटें हैं। विनोद ने देखा कि एक ईंट का वज़न दो किलोग्राम है। सभी ईंटों का वज़न कितना होगा? पृष्ठ 128। बच्चे और उनके दादाजी। राशि, सीमा, मृदु, रोहित और लोकेश ने मेले में जाने के लिए दादाजी से पैसे मांगे। यहाँ पर दादाजी का चित्र है और साथ ही दो बच्चे दिखाए गए हैं। दादाजी कहते हैं, मेरी जेब में सत्तर रुपए हैं। मुझे बताओ कि मैं ये पैसे तुम सब में बराबर कैसे बांटूं? अगर तुम सही जवाब दोगे तो मैं ये सारे पैसे तुम्हें दे दूँगा। पहला तरीका, राशि और सीमा ने कुछ देर सोचा और बोले, हम जानते हैं कि यह कैसे होगा। सत्तर भाग पाँच। सीमा ने लिखना शुरू किया और बोली, पाँच Guna दस बराबर पचास। पहले मैं सबको दस दस रुपए देती हूँ। सत्तर घटा पचास बराबर बीस। इस तरह मैंने पाँच Guna दस बराबर पचास रुपए बांटे। बीस रुपए अभी भी बचे हैं। राशि ने इसे इस तरह पूरा किया। उसने कहा, अब हम सत्तर को पाँच से भाग करते हैं। पाँच Guna दस बराबर पचास। तो सत्तर में से पचास गए, बचे बीस। अगर मैं हर एक को चार रुपए और दे दूँ तो बीस रुपए बढ़ जाएँगे। अब हम बीस को पाँच से भाग करते हैं तो पाँच Guna चार बराबर बीस।
तो बीस में से बीस गए, बचा शून्य। दस जमा चार, अब कुछ नहीं बचा और सारे पैसे सब में बराबर बराबर बंट गए। अब हम दस में चार को जोड़ेंगे, दस जमा चार हुए चौदह। इस तरह हर किसी को दस जमा चार बराबर चौदह रुपए मिलेंगे। शिक्षकों के लिए निर्देश, बच्चों को जब कुछ वस्तुओं को बराबर बराबर बांटना हो तो वो वास्तव में यही तरीका अपनाते हैं। इस स्थिति में हो सकता है वो पहले पांच लोगों को दस दस रुपए दें, फिर शेष बची राशि को भी समान रूप से बांटें। वो इसे पहले पांच पांच रुपए देकर भी बांट सकते हैं। बच्चे किसी भी एक तरीके से बांटने का काम पूरा कर सकते हैं। यही इस तरीके की सुंदरता है। पृष्ठ एक सौ उनतीस। दूसरा तरीका, मृदुल और लोकेश सत्तर भाग पांच को अलग तरीके से करने की कोशिश कर रहे हैं। लोकेश लिखता है, सत्तर भाग पांच। पहले मैं हर किसी को पांच रुपए दूंगा, फिर मैं बांटूंगा पांच गुणा पांच बराबर पच्चीस रुपए। सत्तर में से पच्चीस गए तो बचे पैंतालीस। दूसरी बार मैं सभी को छह रुपए और दूंगा तो पांच गुणा छह बराबर तीस। तो पैंतालीस में से तीस गए तो बचे रिक्त स्थान। इस तरह मैं तीस रुपए और बांटूंगा। अब मेरे पास रिक्त स्थान रुपए बचेंगे। बचे हुए पैसे लोकेश कैसे बांटेगा, इसे पूरा करो। इस तरह हर बच्चे को मिलेंगे पांच जमा छह जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान रुपए। यहां पर एक चींटे का चित्र है जो कहता है, अपने उत्तर की जांच करो, तुम्हारा जो भी उत्तर आए उसे पांच से गुणा करके देखो, क्या सत्तर आता है? क्या तुम्हारा उत्तर ठीक था? तुम्हारा तरीका। अब अपने तरीके से सत्तर रुपए बराबर बराबर पांच लोगों में बांटो। यदि तुम चाहो तो पहले दो दो रुपए बांटकर देख सकते हो, या तुम ग्यारह ग्यारह रुपए बांटकर भी शुरू कर सकते हो। यहां पर चींटी का चित्र है जो कहता है, क्या तुम पंद्रह पंद्रह रुपए बांटकर भी शुरू कर सकते हो? करके देखो। अब दिए गए प्रश्नों को तुम स्वयं हल करो। क पैंसठ भाग पांच बराबर रिक्त स्थान। ख चौरासी भाग दो बराबर रिक्त स्थान। ग उनहत्तर भाग तीन बराबर रिक्त स्थान। घ नब्बे भाग छह बराबर रिक्त स्थान। ड़ बहत्तर भाग चार बराबर रिक्त स्थान। च, एक सौ आठ भाग नौ बराबर रिक्त स्थान। छ, दो सौ बत्तीस भाग दो बराबर रिक्त स्थान। और ज, चार सौ अट्ठाईस भाग दो बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ 130 झ, मीरा ने बाजार में बेचने के लिए 204 मोमबत्तियाँ बनाई। वो उन्हें छह के पैकेट में पैक कर रही है। वो कितने पैकेट बनाएगी? यदि वो उन्हें 12 के पैकेट में पैक करे तो वो कितने पैकेट बनाएगी? या खेल दिवस पर 161 बच्चे स्कूल के मैदान में खड़े हैं। वो बराबर संख्या की सात कतारों में खड़े हैं। हर Kataar में कितने बच्चे हैं? अपने सवाल बनाओ। सृष्टि की दादी जी उसे सवाल बनाने के लिए कह रही हैं। यहाँ पर सृष्टि और उसकी दादी का चित्र है और यहाँ पर तीन बक्सों में 24 बोतलें दिखाई गई हैं। सृष्टि की दादी कहती हैं, नीचे बनी तस्वीर को देखो और एक सवाल तैयार करो। सृष्टि बोली, यहाँ तीन बक्से हैं और हर बक्से में 24 बोतलें हैं। मेरा सवाल, इन सब बक्सों में कुल कितनी बोतलें हैं? अब तुम भी अगली तस्वीरें देखो और सृष्टि की तरह ही सवाल बनाओ। पृष्ठ 131। एक, राखी के आठ पैकेट हैं। हर पैकेट में छह राखियाँ हैं। यहाँ राखी के पैकेट के चित्र दिखाए गए हैं। तुम्हारा सवाल, रिक्त स्थान। दो, चीनी के दस पैकेट हैं। सौरभ ने सभी पैकेटों के लिए 110 रुपए दिए हैं। यहाँ पर चीनी के पैकेट दिए गए हैं। तुम्हारा सवाल, रिक्त स्थान। तीन, यहाँ 35 विद्यार्थी सात पंक्तियों में बैठे हैं। हर पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या बराबर है। यहाँ पर विद्यार्थियों के चित्र हैं। तुम्हारा सवाल, रिक्त स्थान, पृष्ठ 132। चार, हरि, सीमा, चिंकू और लक्ष्मी गुवाहाटी जा रहे हैं। एक रेल की टिकट की Keemat बासठ रुपए है। यहाँ पर एक रेल टिकट आरक्षण केंद्र का दृश्य है, जहाँ पर कुछ बच्चे और कर्मचारी दिखाई दे रहे हैं। तुम्हारा सवाल, रिक्त स्थान।
पांच, एक मीटर कपड़े की Keemat बीस Rupey है। लाल बेग ने कुछ कपड़ा खरीदा और एक सौ चालीस Rupey दिए। यहां पर लाल बेग का चित्र है और साथ ही दर्जी कपड़े को नापता हुआ दिखाया गया है। तुम्हारा सवाल रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ पर आखिर में एक चींटी का चित्र बना है जो कहता है, अंदाजे से भी उत्तर दो। इसी के साथ ग्यारहवां पाठ Pahade और बँटवारे अब यहीं समाप्त होता है।